MoneyPati पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बुल पुट स्प्रेड, जो कि चौदहवीं ऑप्शन स्ट्रेटजी है, जिसको हम ऑप्शन ट्रेडिंग गाइड के रूप में यहाँ पे कवर कर रहे हैं। बुल पुट स्प्रेड में आप दो टेक्निक कंबाइन करते हैं, एक साथ दो ट्रेड लेते हैं। पहला है आपको out of money put option sell करना है और दूसरा उससे भी ज्यादा out of money put option आपको बाई करना है। तो मान लीजिए कोई स्टॉक या इंडेक्स अगर हजार पे है तो आप 900 का एक out of money put option sell किया तो आपको एक 800 का out of money put option buy करना होगा। दोनों की सेम एक्सपायरी होनी चाहिए। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना चाहिए, तभी बुल पुल पुल पुट स्प्रेड बनेगा। अब कहाँ कब इस्तेमाल करना चाहिए बुल पुट स्प्रेड? आपको इस्तेमाल करना चाहिए जब स्टॉक या इंडेक्स मॉडरेटली बुलिश हो या रेंज बाउंड हो। तो अगर आपको लगता है कि स्टॉक या इंडेक्स में डाउनसाइड नहीं है, डाउनसाइड रिस्क बहुत ही कम है, तब आपको ये ट्रेड इस्तेमाल करना चाहिए। यहाँ प्रॉफिट लॉस की अगर हम बात करें तो बुल पुट स्प्रेड में लिमिटेड प्रॉफिट है और लिमिटेड लॉस है, तो प्रॉफिट लॉस दोनों ही लिमिटेड रहेंगे। ब्रेक इवन पॉइंट मतलब जहां पे आपको कोई प्रॉफिट और कोई लॉस नहीं होगी, वो है strike price of sold put, मतलब जो पुट स्ट्राइक प्राइस आप सेल कर रहे हैं जो कि हायर वाला है, माइनस नेट प्रीमियम, तो ये आपका ब्रेक इवन पॉइंट रहेगा। ये जो कॉन्सेप्ट है बुल कॉल स्प्रेड का, वो एक बुल पुट स्प्रेड का, सॉरी कॉल स्प्रेड हमने पिछले वीडियो में बताया था, वो एक उदाहरण के साथ समझते हैं। मान लीजिए आप आईटीसी साढ़े तीन सौ के भाव पे है, विगत कुछ महीनों से आईटीसी बहुत ही बुलिश ट्रेंड में है, तो आपको लगता है कि आईटीसी आगे भी बुलिश ट्रेंड में ही रहेगा, तो आप क्या कर रहे हैं, आप सोच रहे हैं बुल पुट स्प्रेड बना के ट्रेड किया जाए। तो उसमें आपने सेल की आईटीसी 340 नवंबर पुट, जिसका प्रीमियम है पाँच रुपए, और चूंकि 350 पे आईटीसी है तो 340 एक out of money put option हो जाएगा, और आपने 335 का पुट जो है वो दो रुपए प्रीमियम है वो आपने बाई किया। जो 335 देखिए 340 के भी आउट ऑफ मनी है, तो ये स्ट्रेटजी आपने लगाई। ये देखिए एक एक्चुअल ट्रेड रिकमेंडेशन नहीं है, ये उदाहरण के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है बुल पुट स्प्रेड कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए। नेट प्रीमियम क्या है?
पाँच माइनस दो तीन, तीन आपका नेट प्रीमियम हो गया। तो अगर प्रॉफिट लॉस और ब्रेक इवन की बात करें तो मैक्सिमम लॉस जैसा कि हमने कहा था लिमिटेड है, मैक्सिमम प्रॉफिट भी लिमिटेड है। आगे हम देखेंगे कितना मैक्सिमम लॉस मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है बुल पुट स्प्रेड में। और ब्रेक इवन की बात करें तो ब्रेक इवन पॉइंट है 340 माइनस तीन, तीन सौ सैंतीस का, तो 337 आपका ब्रेक इवन पॉइंट रहेगा इस केस में। तो ये हो गया बुल पुट स्प्रेड। अब अगर हम प्रॉफिट लॉस की बात करें एक्सपायरी पे, तो अगर आईटीसी 330 पे एक्सपायर होता है, 330 देखिए 335 जो स्ट्राइक प्राइस आपने पुट की बाई की थी सबसे ज्यादा आउट ऑफ मनी वाली, उसके भी नीचे की है, तो यहाँ पे आपका पुट का प्रॉफिट लॉस प्लस थ्री है बाई वाले का। कैसे, 335 माइनस 330, देखिए 5 का डिफरेंस है स्ट्राइक प्राइस का, तो दो आपने पहले ही खरीद के रखा हुआ है, तो पाँच माइनस दो तीन, ये तीन आपका प्रॉफिट का रहेगा, ये प्रीमियम है। सेल की बात करें तो 340 का हमने सेल किया था, 330 उससे 10 पॉइंट नीचे है तो माइनस टेन हो गया, और प्लस फाइव आप अपफ्रंट पहले ही सेल कर चुके हैं तो 10 माइनस पाँच पाँच, plus three plus minus five minus two हो रहा है, तो आपका कुल घाटा हुआ 6000 का। यहाँ पे हम आईटीसी का लॉट साइज 3000 मान के चल रहे हैं कैलकुलेशन की इसके लिए, वैसे इसकी एक्चुअल लॉट साइज है 3200, तो 6000 का आपका लॉस होगा जो कि एक लिमिटेड लॉस है। 335 के भाव पे अगर हम चलें, जो पुट आपने खरीदा था तो माइनस टू आपका गया पुट प्रॉफिट लॉस, क्योंकि ये एक्सपायर वर्थलेस हो गया, आपने खरीदा था इसलिए। और सेल 5 का डिफरेंस है, 5 आप पहले ही वो कर चुके हैं, तो plus five minus five zero हुआ, तो आपको 6000 का लॉस हो रहा है। ये आपका मैक्सिमम लॉस है। तो मैक्सिमम लॉस आपको कब होगा, जब जो पुट स्ट्राइक प्राइस, जो सबसे नीचे वाली पुट स्ट्राइक प्राइस है जो आपने खरीदी है वहां पे या उसके नीचे स्टॉक मूव करता है, तब आपका लॉस मैक्सिमम होगा। लॉस क्या रहेगा, नेट प्रीमियम गुणे में लॉट साइज, वो आपका मैक्सिमम लॉस रहेगा। अब यहाँ पे देखिए 337 का भाव है आपका, माइनस दो, ये ब्रेक इवन पॉइंट है, तो कॉल प्रीमियम पूरा ही गया। पुट प्रीमियम में आपने दो कमाया क्योंकि 340 माइनस तीन सौ सैंतीस तीन ही हो रहा है, पाँच आपने बेचा था तो प्लस टू तो जीरो, तो ये आपका ब्रेक इवन पॉइंट है जीरो। इसके नीचे आपको लॉस होगा, इसके ऊपर आपको प्रॉफिट होगा। 340 का स्ट्राइक प्राइस जो आपने बेचा था उसको देखते हैं, तो कॉल का पूरा ही चला जाएगा, आपने पुट जो बाई किया था, लॉन्ग किया था माइनस टू, और जो आपने शॉर्ट किया था पुट 340 का वर्थलेस जाएगा तो प्लस फाइव आपको प्रीमियम पूरा मिलेगा। तो plus five minus two three into three nine thousand आपका प्रॉफिट रहेगा। तो 340 स्ट्राइक प्राइस वो है जो आपने सेल करी थी, पुट की ऊपर वाली स्ट्राइक प्राइस। वहाँ पे या उसके ऊपर मार्केट जाएगा तो आपको प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट लिमिटेड ही रहेगा जो कि net premium into lot size रहेगा, तो वो आपको पूरा का पूरा प्रॉफिट वहाँ पे मिलेगा, तो आपका फायदा हो गया। और उसी तरीके से अगर 335 जो स्ट्राइक प्राइस आपने बाई की थी वहाँ या उससे नीचे जाएगी तो आपका जो लॉस होगा वो होगा जो आपने प्रीमियम दिया था बाई करने के लिए वो गुणे में लॉट साइज। तो ये आपका मार्केट का ट्रेड ऑफ है बुल पुट स्प्रेड में। Bull put spread, bull call spread दोनों ही कंजर्वेटिवली बुलिश मार्केट पे काम करते हैं, तो आप उस स्ट्रेटजीज को भी देख सकते हैं जो कि पिछले वीडियो में मैंने चर्चा की थी, और दोनों समझ के आप अपने ट्रेड सेटअप के अनुसार या मार्केट के समझ के अनुसार आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। ये चौदहवीं स्ट्रेटजी थी, आठ स्ट्रेटजी और हैं, उनके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊँगा। तो भविष्य के वीडियो की जानकारी के लिए आप MoneyPati यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के लिए वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको एक घंटी दिखाई देगी, उस पर क्लिक करें। यहाँ आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, मैं सेबी पंजीकृत नहीं हूँ। इस वीडियो में जो भी जानकारी दी गई है वह मेरी खुद की रिसर्च है और मैं इसे साझा करता हूँ ताकि दूसरों को मदद मिल सके। धन्यवाद।